पंद्रह पंद्रह दिन बीस दिन फोन अपने पास नहीं रखा, अपने बच्चों से बात नहीं की, इतना एकाग्र होकर किया है। उसकी मूर्ति का चयन किया गया है और सभी लोगों ने उसकी मूर्ति की प्रशंसा की। सभी का अर्थ है उपस्थित कम से कम ग्यारह ट्रस्टियों ने।
भगवान श्री राम के बाल रूप श्री ram lalla का स्वागत करने के लिए अयोध्या तैयार है। बाईस जनवरी को होने वाली प्राण प्रतिष्ठा से पहले गुरुवार को ram lala की मूर्ति को राम मंदिर के गर्भगृह में विराजमान कर दिया गया। इससे पहले बुधवार को मूर्ति को विवेक सृष्टि ट्रस्ट से एक ट्रक की मदद से अयोध्या में राम मंदिर में लाया गया। परिसर के अंदर मूर्ति ले जाने के लिए एक क्रेन का इस्तेमाल किया गया। मूर्ति के मंदिर में ले जाए जाने पर श्रद्धालु खासे उत्साहित दिखे। वहीं इस मूर्ति की तस्वीरें भी वायरल हो रही हैं। दावा किया जा रहा है कि ये वही मूर्ति है जिसकी प्राण प्रतिष्ठा पीएम मोदी करेंगे। वहीं इस मूर्ति को मैसूर के arun yogiraj ने बनाया है। अरुण को मूर्ति बनाने के दौरान काफी कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ा। अपने काम के दौरान कई कई दिनों तक उनके पास फोन नहीं रहा। उन्होंने अपने परिवार में मां, पत्नी और बच्चों से कई हफ्तों तक बात नहीं की। सिर्फ इतना ही नहीं, arun yogiraj को मूर्ति के लिए कार्य करने के दौरान चोट लगने पर आंख के ऑपरेशन तक से गुजरना पड़ा, लेकिन उन्होंने इस दर्द में भी काम किया। उन्होंने इस मूर्ति को दिव्य और अलौकिक स्वरूप प्रदान करने के लिए दिन रात एक कर दिया। योगीराज के परिवार को जब से मंदिर ट्रस्ट की ओर से योगीराज की बनाई मूर्ति को राम मंदिर की स्थापना के लिए चुने जाने की खबर लगी, वह खुशी से झूम रहे हैं। परिवार अपनी प्रतिक्रिया भी दर्ज करा रहा है और योगीराज को चोट लगने वाला किस्सा भी साझा कर रहे हैं। अरुण की पत्नी विजेता ने मूर्ति चुने जाने की खुशी जताते हुए क्या कहा, आप खुद ही सुनिए।
We are very happy and we, uh, we are blessed to uh, receive such an honor. Uh, thank you so much, everybody, and thank you uh, for uh, making this day very special to us.
Any memories?
Uh, memories, there are uh, so many memories which which Arun would love to share with you. Uh, from the day he got this opportunity to carve uh, Ram Lalla till today uh, that he, his idol has been selected. A lot of things are there he wants to tell and share it to the world.
Any others? And family sides?
In family, we all missed him so much, and uh, uh, the day is coming soon where we all uh, reunite and uh, <laughs> we will be having a, a party kind of an environment here. It's, it's going to be like a festive uh, vibe for us.
वहीं एक मीडिया एजेंसी को दिए इंटरव्यू में अरुण की पत्नी विजेता ने कहा कि वह इस उपलब्धि से बेहद खुश हैं। विजेता ने बताया कि जब ये काम अरुण को दिया गया तो हमें पता चला कि इसके लिए उचित पत्थर मैसूर के पास उपलब्ध है। हालांकि वह पत्थर बहुत सख्त था, इसकी नुकीली परत उनकी आंख में चुभ गई और उसे ऑपरेशन के जरिए निकाला गया। दर्द के दौरान भी वह नहीं रुके और काम करते रहे। उनका काम इतना अच्छा था कि हर कोई प्रभावित हुआ। हम सभी को धन्यवाद देते हैं।
वो कई रात सोए नहीं और ram lala की murti बनाने में तल्लीन रहे। ऐसे भी दिन थे जब मुश्किल से बात करते थे और वह परिवार को भी मुश्किल से समय देते थे। अब ट्रस्ट की सूचना से सारी मेहनत की भरपाई हो गई है। मूर्तिकार Arun Yogiraj कर्नाटक के मैसूर के रहने वाले हैं। उनकी कई पीढ़ियां इसी काम से जुड़ी हुई हैं। उनके पिता योगीराज शिल्पी एक बेहतरीन मूर्तिकार हैं और उनके दादा बसवन्ना शिल्पी ने वाडियार घराने महलों में अपनी कला दिखाई थी। अरुण मूर्तिकार का मैसूर राजा के कलाकारों के परिवार से भी गहरा संबंध है। शुरुआत में Arun Yogiraj अपने पिता और दादा की तरह मूर्तिकार नहीं बनना चाहते थे और उन्होंने दो हज़ार आठ में मैसूर यूनिवर्सिटी से एम बी ए की पढ़ाई करने के बाद एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी की। हालांकि उनके दादा ने कहा था कि अरुण एक मूर्तिकार ही बनेगा और आखिर में वही हुआ। अरुण एक मूर्तिकार बने और ऐसे मूर्तिकार जिन्होंने साक्षात ram lala की murti बनाई। Arun Yogiraj ने सिर्फ ram lala की ही मूर्ति नहीं बनाई, बल्कि उससे पहले उन्होंने और भी कई मूर्तियां बनाई हैं, जिसके लिए उनकी तारीफ भी की गई। Arun Yogiraj ने इंडिया गेट के पास स्थापित सुभाष चंद्र बोस की तीस फीट की मूर्ति बनाई है। इसके अलावा Arun Yogiraj ने भगवान आदि शंकराचार्य की बारह फीट की मूर्ति भी बनाई है, जिसकी स्थापना केदारनाथ में की गई। उन्होंने मैसूर में स्थापित भगवान हनुमान की इक्कीस फीट की मूर्ति भी बनाई है। वहीं मूर्तिकार Arun Yogiraj ने ram lala की नई मूर्ति बनाने में आई चुनौतियों के बारे में एक मीडिया एजेंसी से बातचीत में कहा कि मूर्ति एक बच्चे की बनानी थी जो दिव्य हो, क्योंकि यह भगवान के अवतार की मूर्ति है। जो भी कोई मूर्ति को देखे उसे दिव्यता का एहसास होना चाहिए। बच्चे जैसे चेहरे के साथ साथ दिव्य पहलू को ध्यान में रखते हुए मैंने लगभग छह से सात महीने पहले अपना काम शुरू किया था। मूर्ति के चयन से ज्यादा मेरे लिए यह महत्वपूर्ण है मूर्ति के चयन से ज्यादा मेरे लिए यह महत्वपूर्ण है कि ये लोगों को पसंद आनी चाहिए। सच्ची खुशी मुझे तब होगी जब लोग इसकी सराहना करेंगे। ram lala की murti की विशेषता खुद ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताई। उन्होंने क्या कहा, आप खुद सुनिए।
भगवान विष्णु का अवतार, तो पांच वर्ष के बालक में बालकपन, राजा का पुत्र और देवत्व तीनों चाहिए। ऐसी मूर्ति पत्थर की बनी है। पत्थर काला है, बहुत आकर्षक बनी है मूर्ति। तो वो अभी पांच वर्ष का बालक है। चार फीट तीन इंच की प्रतिमा है, कुल इक्यावन इंच। उसकी प्रतिष्ठा की जाएगी बाईस तारीख को।